छोटी सी उमर परणाईयो बाबा साथ काई थारों करयों है कसूँँँँद्रा दीना तो मानी लाड लडाया अबू क्यूं करो सा माने दूँद्रा 11 साल की उमर में खुद से 25-30 साल बड़े आदमी से फूलन देवी की शादी हुई थी 1983 में डकैद गैंग ने उनके घर से फूलन देवी का अभारन कर लिया था उसके बाद प्रतारना, कश्ट, बलातकार, ख्रणा और नरसंहार का ऐसा सिलसिला रहा कि फूलन देवी का नाम हर भारतवासी के सुबान पर आगया एक बार फूलन देवी ने एक इंटर्विव देते हुए कहा था फूलन देवी लोगों की नजर में पहली बार तब आई जब उनके गैंग ने उनके उपर हुए बलातकार का बदला लेने के लिए कानपूर के नस्दीक बहमेई गाउं को गेर लिया वहां उन्हें वो लोग तो नहीं मिले जिन्होंने फूलन पर जल्म ढाये थे लेकिन उन्होंने गाउं के 21 राजपूत लोगों को जमा कर गोली से उड़ा दिया भूगनेपूर कलेक्टरेट में चपरासी के तौर पर काम कर रहे जंतर सिंग भी उन लोगों में से एक थे जिन पर गोली चलाई गई थी लेकिन वो बच निकले थे 36 साल बाद भी उन्हें वो खटना अभी तक याद है इन्हों ने गाओं को चारफ से गेल लिया और लूट पार्ट भी शुरू की जो मिलते गए उनको पकर के एक जगह पर बैठालते गए एक कुमे पर इसके बाद जो है सब को एक अच्टा करके और बोले कि आप लोग ये बताईए कि इस लाला राम गैंग को कौन खाना लेता है कोई नहीं बता है बोले आप लोगों को पता होगा था बोले हम चों पता कर रही लेंगे और हम आते हैं तो पुलिस से मुख़़ी करते हैं आप लोग तो नहों ने बोले सब लोग बैठ जाओ फिर बोले सब लोग खड़े हो जाओ फिर बैठ जाओ फिर खड़े हो जाओ एक दम से इनोंने बटा-पट बटा-पट फायट सुरू कर दिया, सब की उड़ा, साथ-ाथ-ठिटे, दूरी चला रहे ज्यादा ज्यादा, गोली जमीन में दज जाती, तो नीचे धूल, इतनी बंदूगा कि धूगा, खूड के फुबारे, उसमें इनको देख नहीं गा था कितने जिंदा, कितने मरे हैं, तो ये एक दो मिनट के लिए रुके, तीन लोग उसमें खड़े थे वहाँ पर, जो हमने देखा कि ये लोग चले गए, जैकारे करते हुए, नारे लगाते हुए, हमकर सब चले गए, मैंने आख खोल दी, तो आख खोलने पर, हमाई आख उसक के खायर कर दी, तीन जो अंदा बोर्गी बंदू, जैंतर सिंग को उनकी चाची बेलगाडी पर लाद कर अस्पताल ले गए थी, ये उनका सौभाग था, कि सीने में गोली लगने के बावजूद, वो ये कहानी सुनाने के लिए जीवित रहे, पिछले दिनों, इंडियन ए करके एक महिला है, जिनके पती इसमें मारे गए थे, वो आज शायद 65 के करीब उनकी उमर है, उन्होंने कहा कि उन्होंने फूलन को आते हुए देखा था, वो जै मा काली कह रहे थी, और उन्होंने कपड़ा बांधा हुआ था अपने कंधे पे, और जो घरों में जो बरतन और अनाज जो भी था सारा लूट रहे थे, और वो ऐसे कपड़े की बोरी में भर रहे थे उसको, और जब यहादसा हुआ, उसके आठ दिन बाद गाउं में किसी के घर पे खाना नहीं बना, जो आसपास के गाउं थे, वहां से लोग खाना लाकर दे रहे थे बच्चों के और इसमें एक और राजाराम सिंग थे, जो बच गए थे, क्योंकि वो अपने घर के चट पे छुपे हुए थे, कोई उन्हें देख नहीं पाया, लेकिन जहां बावडी के पास लोगों को मारा गया, वो उन्हें वहां का नजारा दिख रहा था, और आज वहां पे समारक ब पाद उत्रप्रदेश और मद्रप्रदेश की पुलीस ने फूलन को पकरने के लिए एडी चोटी का जोर लगा दिया था, एक बार पुलीस ने फूलन को घिलोली गाओं में घेर लिया था, उस उप्रेशन में भाग लेने वाले, उस समय जासी रेंज के डियाई जी और बा इंकर एंकाउंटर वा दिन में, कई उन्हों ने मर गया पर फूलन को नहीं मिला, जब नहीं मिला तो दुबलाल वस विरी शूर दर फूलन वस दिया, उसका नेटवर्क अविन जलिजन्स वस सो स्ट्रॉंग, तो फिर हम लोग जब पहुंच गया और वहां से पहुंच गय आगरा से वह हमारे वीपी सिंगल, वह थी अडिशनल आईजी एंटी डेकॉइटी ऑपरिशन, कानफुर से डियाईजी आईजी आईगा, हम भी जहांसी से पहुंच गया, स्पीज सब आए गया, तो तब तक साम हो गया, तो यह इता है, वहां कि राद बार गहरे रखों, सब जीप लाइट आउन कर दिया, ताकि दिख जाए, और गाहों वाला को बताएगे, एक एक करके आप ज़र आ जाएए, तो ताकि ग्राहों खाली हो जाए, पर साब आगा है, सब को चेकिए किया, ताकि फूलन ना निकल जाए, एक बुड़ी और रह गए अंदर, और खार जाए खारी यह जिला रहेती है, है अल्ला, हम लो समझनी आए, यह क्यों नहीं आई, और उसम ने का राजी नहीं होगा, तो नेक्स देश सुबह जब गए, तो फूलन का कोई निशाना नहीं में था, तो भी कॉल अफ बात में मालूम पड़ा, कि फूलन वेरी मस्दियर, वहीं थी, एक डिचकन नीचे, और जिसको पर भूसा रखा हुआ था, और मज़ा जाए बात है, विक्रम सी भूसा में बैठे हुए थे, जो कि बात में डी जी यूपी बन गए थे, तो हाई अल्ला, जो है यह कोड था, यह तो अलर्ट पूलन देवी अनमान सिंग, उनका मैंने उत्तरप्रडेश के पूर डी जी पी विक्रम सिंग से संपर किया, जो जमाने में हमीरपूर के S.P. हुआ करते थे, और फूलन के खिलाफ इस आपरेशन का हिस्सा थे, पहमाई कारिट के बाद गेरा बंदी बनी, यह लोग सब वही कैम्प करते थे, वो आज का जमान के वही जब तक कि मुटवेड़ होकर के आप इस पार या उस पार न कर लें। बैरहाल मुटवेड़ी अच्छी थी, बहुत अच्छे प्रोफेशनल आफसर से, वायरलेस टेशन स्थापित किया गए, मुटवेड शुरूई हुई, रामाईर सिंग हमारे उनको गोली लगी एसो कोतवाली जालां थे, लेकिन मुझे कहने में कोई संब्वेड़ी नहीं कि फूलन देवी ने बहुत जल्दी बहुत कुछ फील्ड क्राफ्ट रफिक्सी कि लिया था, बहुद इस अच्छी मुटवेड के पूरी घेरावंदी के फूलन देवी भागने में सफल लेकिन उसमें ये कामयाबी जरूर मिली कि फूलन देवी समझ गयें कि ये आखरी मुटवेड है, अगली मुटवेड में वो बचेंगी नहीं फूलन को पकड़ पाने में असफल रहने पर मदपरडी सरकार ने बीड़ा उठाया कि फूलन देवी को आत्म समर्पन करने के लिए राजी किया जाए और इसकी जिम्मधारी दी गई भिंड़िले में एंटी डकोईटी आपरेशन के एस पी राजी इंद चितरवेडी को चितरवेडी बहुत बड़ा जोकिम उठाते हुए पहले मोटर साइकल पर और फिर करीब 6 किलो मीटर पैदल चलने के बाद फूलन से मिलने चंबल के बीड़ों में खोड़न नाम की जगए पर पहुँचे वो उनके और उनके गैंग के साथ 12 घंटे रहे लेकिन चलते समय फूलन देवी ने एक पेच फ़सा दिया राजी इंद चितरवेडी याद करते हैं से लेके दुपेर खाना वाना उसने बनाया बड़ी-बड़ी मोटी-मोटी रोटी तो हम चले वहां से करीमन शाम को और करीमन दो बजे रात को हम पहुचे भिंड ये भी मेरे साथ में था साड़े चार बजे शुबह हमने सीन को फोन किया के वहल इतना ही बोला वो एक्सपेक कर रह थे कि हम कुछ ख़बर देंगी था होने बोला सर तू डाउन डन तू डाउन कोड़ वर्ड थी तू बोले अच्छ ठीक है सब्सक्राइब कर देंगी बोला कि हम लोग बैठेंगे अकेले बिलकुल तो बिजनस क्लास में बठा दिया और दिल्ली पहुचे तो फिर टैक्सी में बैठ करके हम मझपुष भवन पहुचे तो वहां जब पहुचे तो मुहां धो करके विजाओ शेविंग वेविंग कु की और उसकी वोईस भी रेकॉर्ड कर दी थी उसने अपनी मा के लिए एक अंगूठी दी जिसमें एक पत्थर हकीक था तो बोला ये मा को ज़रूर पहुचा देना आइसेट विलकुल तो जब वहां पहुचा जैसा मेरा अनॉंस्मेंट वहां बोला आईये चुतर विजी त इसके बाद पूलन के दूद को वापस दिली से मद्रप्रदेश पहुचाया गया इस बीच मद्रप्रदेश के मुख्यमंतरी अरजुन सिंग राजी इंद चतरवेदी को लेकर दिली गए यहां बेशन सिंग मैरा कंदे प्टपटा है तो अंदर ले गाए मड़म से मुलाकात की शी वरेड भेरी ग्लास थी जब प्रदेश इस मुलाकात की और से भाद जिए कि हम लोग के मैं तो साफधान हो गया अरजुन सिंग जी बोले ले इस राजेन चिश्मिंट मये इस बीच उनकी फूलन देवी से कई बार मुलाकात हुई फूलन में विश्वास पैदा करने के लिए राजीन चेतरवेदी अपनी पतनी को उनसे मिलाने ले गए और जब आपकी वाइफ गई ये एक सॉफ्ट टश देने के लिए विश्वास के लिए क्या उसका पर्पस क्या था उनको ले जाने का? आखिर बाराँ फरवरी 1983 का दिन आया यब फूलन ने मद्रब्रदेश के मुख्यमंतरी अरजुन सिंग्ग के सामने आत्म समर परक कर तिया वहां ने जगाडियों का इंतजाने किया थी उसको ले जाएंगे भेंड़ तो रास्ते में खुब फार करते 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 गए वो अलास से इसके बाद पूलन देवी 11 साल तक जेल में रही पहले कौालियर और फिर तिहार में 1994 में मुलाहिम सिंग यादफ की सरकार ने उन्हें रहा कर दिया 1996 और 1999 में वो मिर्जापूर से चुनाओ जीत कर लोकसभा पहुची 25 चुलाई 2001 को बहमई हत्याकांट का बदला लेने के लिए उनके घर के सामने शेर सिंग राना ने उनकी हत्या कर दी फूलन के पती उमेज सिंग याद करते हैं बैंजी हमारे एक मीटिंग कर दो आप वो जो लड़का था जो मडर करने वाला वो भी रूड़की का ही था उसने उसको जो ना अपने आच्छे खीर भी बना खिलाई थी फूलन देवी ने और वहां से खीर खिला करके ग्यारा बज़े परलेमेट निकल गई गाड़ी तो उसकी गाड़ी वहीं खड़ी थी उसके उसी लड़के की वह अपनी गाड़ी मुसको परलेमेंट छोड़के बैस वह अंदर गई है तो उन्होंने यह काभी वापिस आएगी है वह उन्होंन अपनी जो भी बाहर बैठके प्लानिंग जो बनानी थी बनाते रहे और गाड़ी लाकर के बिल्कुल दरवाजे के सामने खड़ी कर दी दरवाजे के बगल में राजनाथ सिंग का गरा हमारा जैसे वो आई पार्डलेमेंट से तूसरे की गाड़ी माई थी गाड़ी अंदर गई नी गेट पे उतरी वह उन्होंने बोली मार देता रहान पदल बीबीसी दिल्ली